हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं आपकी दोस्त अर्चना। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ मिडिल ईस्ट की एक बहुत ही पॉपुलर डिश falafel, और इसको सर्व किया जाता है hummus के साथ में। तो ये दोनों ही बनाना बहुत ही आसान है और इनका नाम जितना डिफरेंट है ना, उतने ही आसान इंग्रेडिएंट से बनके तैयार होती है। और नॉर्मली इनको पीटा ब्रेड में स्टफ करके भी खाया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की मज़ेदार रेसिपी। तो इसके लिए मैंने यहाँ एक कटोरी चने ले लिए हैं और इनको मैंने रात भर के लिए पानी में भिगो के रख दिया। अब जो है सुबह के समय इस चने जो है इसका साफ पानी निकाल लिया। इसमें से आधे तो मैं उबाल लूंगी और आधे मैंने अलग रख दिए हैं, क्योंकि ये हमारे falafel में काम आएंगे और जो उबले हुए हैं उससे hummus बनेगा। तो सबसे पहले लेते हैं एक पैन में थोड़े से तिल, इनको हम ड्राई रोस्ट कर लेते हैं, बहुत जल्दी से हो जाते हैं। ये hummus की रेसिपी में काम आते हैं। आप इनको ऐसे भी डाल सकते हैं, tahini बनाकर भी डाल सकते हैं। तो मैं इससे पहले tahini बना देती हूँ। तो देखिए मेरे ड्राई रोस्ट हो चुके हैं, गैस बंद कर देते हैं और इसको एक ग्राइंडिंग जार में निकाल लेते हैं। और इसको जो है हमें डायरेक्ट ऐसे ही पीसना है बिना कुछ डाले। ये देखिए हमारे तिल पिस के तैयार हो गए हैं। अब हम इसके अंदर डालेंगे olive oil. इसके अंदर olive oil ही डाला जाता है, इसी से ही इसका स्वाद बहुत बढ़िया आता है। मैं करीब तीन चम्मच के करीब डाला और इसको पीस लिया और ये हमारी tahini बनके तैयार हो गई। इस पेस्ट को hummus में भी यूज़ किया जाता है और अलग से भी इस्तेमाल किया जाता है। तो tahini तो तैयार है। अभी हमारे उबले हुए चने हैं और इसका मैंने पानी अलग अलग कर रखा है। ये अच्छे से गल चुके हैं। अब करना ये कि हमें इनको छीलना है, ऊपर का छिलका उतार देंगे और इस तरीके से हमें चने तैयार चाहिए। इनको जो हमें ग्राइंडिंग जार में डालना है और पानी भी हमारे बाद में काम आएगा। तो लेते हैं ग्राइंडिंग जार, इसमें डाल देते हैं अपने सारे चने और अब इसमें डालेंगे तीन से चार लहसुन की कली, थोड़ा सा भुने हुए जीरे का पाउडर और साथ में थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार। और अब इसमें फाइनली जाएगा olive oil. इसमें olive oil का इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा किया जाता है, तो इसलिए मैं तीन चार चम्मच भर के बड़े बड़े डाल देती हूँ इसमें। और इसका एक पेस्ट तैयार कर लेते हैं। और ये देखिए हमने इसको पीस लिया है। अब इसके अंदर जो हमने tahini बनाई थी ना, वो डाल देंगे। जो हमने तिल जब बनाया था पेस्ट उसका, वो आप चाहें तो यहाँ पे डायरेक्ट तिल भी डाल सकते हैं रोस्ट करके। और अब इसमें डालेंगे एक बड़ा नींबू का रस, करीब एक से दो चम्मच इसमें डल जाएगा। और जो हमने पानी तैयार कर रखा था ना, छोलों का बचा हुआ पानी था उबले हुए छोलों का, वो भी इसमें थोड़ा थोड़ा करके डाल देंगे। बहुत सारा एक साथ मत डालिएगा। और इसको हम पीस के पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये देखिए हमारा hummus बन के बिल्कुल तैयार है। इसकी कंसिस्टेंसी आप अपने हिसाब से पतली या गाढ़ी कर सकते हैं। अगर आपको थोड़ा और पतला पसंद है तो इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर दीजिए, और अगर आपको ऐसे ही पसंद है तो इसको ऐसे ही सर्व कर लीजिए। देखा कितना आसान सा होता है hummus बनाना, कोई मुश्किल नहीं है। सिर्फ उबले हुए चने हैं, उनको हमने पीस लिया है, थोड़ा सा लहसुन और भुना हुआ जीरा नमक डाल के, थोड़ा सा नींबू मिला के इसके ऊपर हम थोड़ा सा paprika powder डाल देते हैं और थोड़ा सा olive oil. उससे जो है इसकी गार्निशिंग बहुत बढ़िया लगती है। अगर आपके पास paprika powder ना हो तो लाल मिर्ची का पाउडर भी डाल सकते हैं मेरी तरह।
और अब फटाफट से falafel भी बना लेते तो जो हमारे चने रखे हुए थे, जो कच्चे वाले हैं, भीगे हुए हैं मगर, इनको हमें ऐसे ही पीसना है मिक्सी में। वो हमने उबले हुए से hummus बनाया था falafel के लिए, कच्चे वाले लिए। और इसके साथ में थोड़ा सा ले लेते हैं हरा धनिया, अच्छे से धो के साफ करके लीजिएगा। थोड़ी सी मैंने प्याज ले ली है और थोड़ी सी लिए लहसुन की कलियां। ये आप अपने टेस्ट के हिसाब से थोड़ी कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। एक चम्मच अब डालेंगे धनिया पाउडर इसमें, थोड़ा सा डालेंगे नमक स्वाद अनुसार, थोड़ी सी लाल मिर्ची और इसमें डालेंगे भुने हुए जीरे का पाउडर। और ज़रूरत के हिसाब से इसमें एक दो चम्मच पानी डाल दीजिए और इसका पेस्ट बना के तैयार कर लीजिए। ज़्यादा पानी मत डालिएगा वरना ये पेस्ट falafel की जगह आपकी चटनी का पेस्ट बन जाएगा। इसको निकाल लेते एक बाउल में, क्योंकि हमें इससे टिक्की बनाने तो पेस्ट जितना गाढ़ा होगा उतना बढ़िया है। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा baking soda, बहुत थोड़ा सा डालिएगा, वन फोर टी एस पी के करीब मैंने लिया है। साथ में मैंने लिया दो से तीन बड़ी चम्मच मैदा। आप चाहें तो यहाँ बेसन भी ले सकते हैं, उसका एक पेस्ट देखिए अच्छे से तैयार हो गया। अब चम्मच हटा के हाथ से बनाएंगे इसकी टिक्की। आप चाहे तो रोल बना के ऐसे गोले भी बना सकते हैं falafel के, और उन से फ्लैट कर दीजिए दूसरे हाथ की सहायता से, बन गई हमारी टिक्की। है ना कितनी आसान, फटाफट से हमारे बन के तैयार हो जाते हैं। नाम कितना बढ़िया इसका falafel, और बनाने में कितना है आसान। सारी फटाफट से हम बना के तैयार कर लिए हमने। इधर हमारा ऑयल भी गर्म हो गया है, अब इसमें डालते जाते हैं और झटपट बन के हमारी ये तैयार हो जाएंगी। हमें इन्हें बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है, ना ज़्यादा तेज़ ना ज़्यादा कम। इस तरह से अलट पलट करते हुए, राउंड घुमाते हुए फटाफट से बिल्कुल क्रिस्प होने तक, गोल्डन कलर आने तक हम इनको तल लेते हैं। देखिए कितने बढ़िया क्रिस्पी कलर आ चुका है इसका, और इसको निकाल लेते हैं अब। और इसी तरीके से अपने और राउंड भी सेक के तैयार कर लेंगे। देखा है ना कितनी आसान सी रेसिपी falafel की। तो हमारे तो गर्मा गर्म टेस्टी और क्रिस्पी falafel बनके भी तैयार है, hummus बनके भी तैयार है। तो फटाफट इन दोनों को कर लेते हैं सर्व। तो देखा आप लोगों ने, मिडल ईस्ट की एकदम मज़ेदार सी टेस्टी सी ये डिश बनके तैयार हो जाती है, झटपट बनके तैयार होने वाली है। ज़्यादा इसमें मेहनत भी नहीं है और ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत भी नहीं है। तो आप लोग भी झटपट से इनको बनाएं, चाहे तो ऐसे ही खाएं, चाहे तो पीटा पॉकेट में लगा कर खाएं। धन्यवाद।